वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
हेलो दोस्तों, आप सारे व्यूअर्स का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से UPSSSC PET का पेपर हुआ है ये 15 अक्टूबर को। इसकी first shift के आंसर की देख लेते हैं हम लोग। Study for civil services team द्वारा आंसर की भी रात तक आई जाएगी या कल तक आ जाएगी, लेकिन फिर भी यहाँ पर देख सकते हैं आप। यहाँ पर पैराग्राफ है एक से पाँच तक। सत्य रूपी परमेश्वर की रत्न चिंतामणि को प्राप्त हम कैसे कर सकते हैं? तो सत्य की आराधना करना है, हरि के मार्ग पर चलना है और अंतर्निहित सत्य का साक्षात्कार करना है। तो यहाँ पे आपका बी मोस्ट अप्रोप्रिएट सही है। चिरस्थायी के लिए कौन सा विलोम शब्द प्रयुक्त हुआ है? चिरस्थायी का मतलब सदा रहने वाला शाश्वत, तो पर्यायवाची पूछते तो सी हो जाता, लेकिन यहाँ पे पूछा है विलोम तो उत्तर हो जाएगा बी। सत्य की तलाश कैसे करनी चाहिए? श्रद्धापूर्वक अंतः विद्यमान सत्य के मार्ग पर आगे बढ़ते हुए सत्य का साक्षात्कार करना चाहिए। पैराग्राफ के अंतिम हिस्से में आपको इसका उत्तर मिल जाएगा। फोर्थ वाला थोड़ा कठिन था, इसमें आपको बहुत ध्यान से पढ़ना था, अदरवाइज आपका उत्तर गलत हो जाता। जैसे यहाँ पर जो है हमारी टीम से कुछ गलत हुआ था पहले। जिज्ञासु को सत्य और अहिंसा के पथ पर चलते हुए संकटों का सामना कैसे करना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है सबसे पहला कि संकटों को सहते हुए निमित्त नाश किए बिना आगे बढ़ना चाहिए। यही यहाँ पे मोस्ट अप्रोप्रिएट होगा, क्योंकि अगर निमित्त नाश करता जाता है तो सत्य से उतना ही दूर होता जाता है, ठीक है। तो इस वजह से ये वाला आपका सी गलत हो जाएगा। सत्य और अहिंसा के मार्ग पर नहीं चलना चाहिए क्योंकि मार्ग बहुत तंग है, ऐसा नहीं दिया हुआ है पैराग्राफ में। सत्य और असत्य और अहिंसा के मार्ग पर चलना चाहिए, तो यहाँ पर सत्य और अहिंसा होता तो सही हो जाता, लेकिन ये असत्य अहिंसा है तो इस वजह से गलत है। हमारा मोस्ट अप्रोप्रिएट हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। उसके बाद सत्य और अहिंसा की मार्ग को तलवार या असी की धार पर चलने के समान क्यों बताया गया? क्योंकि सत्य और अहिंसा का मार्ग जितना सीधा है उतना ही तंग है, ये साफ साफ दिया हुआ है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही है, ठीक। उसके बाद यहाँ पे अभी हम इसके उत्तर बता रहे हैं आपको, ग्राफ तालिका वाले के भी और ये मैथ्स के रीजनिंग के सभी उत्तर आपको बताए जाएंगे, लेकिन पहले जीएस कवर कर लेते हैं। देवनाम प्रिय और पियदस्सी राजा किसको कहा गया है? मौर्य, मौर्य सम्राट अशोक को। जैसे स्टेट पीसीएस का पेपर होता है उसमें आपसे पूछते हैं किस शिलालेख में उसको पियदस्सी या देवनाम प्रिय कहा गया है, ठीक है। किस अभिलेख में अशोक का पर्सनल नाम लिखा हुआ है अशोक, तो ये सब पूछा जाता है स्टेट पीसीएस में। लेकिन क्योंकि पीटी, पीटी का पेपर है इसमें सिंपली यही पूछा है कि देवनाम प्रिय पियदस्सी शासक कौन था? अशोक, ठीक है। उसके बाद है कि संगमरमर पर पित्ता ड्यूरो, पित्रा ड्यूरा या फिर पच्चीनकारी या पच्चीकारी या रंगीन पत्थरों की जड़ाई का काम किसके समय प्रचलित हुआ? शाहजहां। ये काम आपको कहाँ कहाँ देखने को मिलता है? एतमादुद्दौला के मकबरे में और ताजमहल में भी देखने को मिलती है पच्चीनकारी, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही है। तांबे का सबसे पहला प्रयोग कहाँ पर हुआ था? आ, बहुत सिंपल से सवाल है, इसका उत्तर हो जाएगा ताम्रपाषाण काल में, option number C chalcolithic period में।
सबसे पहली बौद्ध संगति कहाँ पे हुई थी? राजगीर में हुई थी, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, राजगीर। यूपीएससी में भी आया था। दांडी नामक यात्रा के दौरान निम्नलिखित में से किस सामाजिक कार्यकर्ता ने गांधी को आंदोलनों को केवल पुरुषों तक सीमित न रखने के लिए राजी किया था? तो इसका उत्तर हो जाएगा Kamala Devi Chattopadhyay, option number C, Kamala Devi Chattopadhyay. East India Company की स्थापना हुई तो भारत पर किसका शासन था? बहुत सिंपल सवाल, इसका उत्तर हो जाएगा मुगलों का शासन था, मुगल सम्राट का, ऑप्शन नंबर डी। किस मुगल सम्राट का शासन था ये आप बता सकते हैं कमेंट करके। भूदान ग्रामदान आंदोलन निम्नलिखित में से किसके द्वारा शुरू किया गया था? आचार्य विनोबा भावे के द्वारा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। जो इंडिविजुअल सत्याग्रह में गांधी जी के पहले सत्याग्रही भी थे। देन उसके बाद है कि दिल्ली चलो का नारा किसने दिया? सुभाष चंद्र बोस ने, ऑप्शन नंबर सी। राष्ट्रवाद की पहली स्पष्ट अभिव्यक्ति कहाँ पे देखने को मिलती है? फ्रेंच रिवोल्यूशन में, ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद है कि किस अधिनियम के कारण बम्बई से सिंध प्रांत अलग हुआ था? तो भारत सरकार अधिनियम 1935 से अलग हुआ था, ऑप्शन नंबर बी। भारतीय मानक समय ग्रीनविच मीन टाइम से कितना आगे? साढ़े पाँच घंटे आगे, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही है। इसके बाद है कि जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाला कारक कौन सा नहीं है? वैसे तो सारे हैं, लेकिन एग्जैक्टली जो प्रभावित करते हैं वो शहरीकरण, औद्योगिकरण और पानी की उपलब्धता है, ठीक है। प्राचीन काल से हम देखते आ रहे हैं कि जहाँ जहाँ पर पानी की उपलब्धता है वहाँ पर आपको ज़्यादा जनसंख्या वितरण देखने को मिलता है। खनिज यहाँ पर मोस्ट अप्रोप्रिएट नहीं है, ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद है विश्व की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट किसके बीच है? नेपाल और तिब्बत रीजन में है, ऑप्शन नंबर डी। भारत में इसका कोई हिस्सा नहीं है। इसके बाद अक्टूबर हीट का मुख्य कारण क्या है? ध्यान रखिएगा यहाँ पर मेन रीजन पूछा है क्योंकि रीजन तो मल्टीपल है। मेन रीजन यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है, क्या high temperature associated with high humidity, option number C यहाँ पे सही है, मोस्ट अप्रोप्रिएट है। वैसे तो ए और सी दोनों है, लेकिन यहाँ पे सी मोस्ट अप्रोप्रिएट है, ठीक। उसके बाद है कि किसी भी विकासशील अर्थव्यवस्था के प्रारंभिक चरणों में अधिकांश गतिविधियाँ किस क्षेत्र से संबंधित होती हैं? तो प्रारंभिक चरणों की बात कर रहे हैं, ठीक है। प्रारंभिक चरणों में जैसे भारत आज़ाद हुआ था तो किस तरीके की अर्थव्यवस्था थी? कृषि आधारित, यानी कि प्राइमरी सेक्टर एक्टिविटीज़ ज़्यादा थी। जितना ज़्यादा कोई भी देश डेवलप्ड होता है जैसे अमेरिका, तो वहाँ पर टर्सरी इवन क्वाटरनरी सेक्टर की एक्टिविटीज़ प्रचलित होती हैं। भारत जैसे देश में जब इनिशियल स्टेज ऑफ डेवलपमेंट होता है तो प्राथमिक सेक्टर गतिविधियाँ होती हैं, जैसे बांग्लादेश में भी अभी प्राथमिक सेक्टर और द्वितीय सेक्टर की गतिविधियाँ हो रही हैं। हमारा अगला प्रश्न है कि हरित क्रांति का रणनीति का हिस्सा क्या था? तो इनऑर्गेनिक फर्टिलाइजर्स, पेस्टिसाइड्स यूज हो रहे थे, इरिगेशन के लिए कई सारे डैम्स बनाए जा रहे थे और हाई यील्ड वैरायटीज तो मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर था। उत्तर यहाँ पे बी हो जाएगा बिना कोई संदेह के। इसके बाद बिहार का शोक किसको कहते हैं? कोसी को कहते हैं, ठीक है। सौरव ऑफ बंगाल कहते हैं दामोदर रिवर को। उसके बाद है कि अंतिम स्वीकृति पंचवर्षीय योजनाओं किसके द्वारा दी गई थी? राष्ट्रीय विकास परिषद के द्वारा, एनडीसी के द्वारा, ऑप्शन नंबर डी। अगला सवाल है हमारा कि संघीय कार्यकारिणी में कौन शामिल नहीं होता? अटॉर्नी जनरल होते हैं, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होते हैं, उपराष्ट्रपति होते हैं, राष्ट्रपति होते हैं, प्रधानमंत्री होते हैं, राज्य के मुख्यमंत्री नहीं होते हैं, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया नहीं होते हैं, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही है, ठीक। इसके बाद है कि वाणिज्यिक बैंक कौन सा नहीं है? तो सिडबी एक इंडिपेंडेंट इंस्टीट्यूशन है गवर्नमेंट का, ये वाणिज्यिक बैंक नहीं है, ठीक। उसके बाद है सार्वजनिक क्षेत्र का उपक्रम संसद द्वारा एक विशेष कानून पारित करके किया जाता है। वैधानिक निगम जब बनता है स्टैट्यूटरी कॉरपोरेशन तो इसके लिए एक स्पेशल लॉ पार्लियामेंट में पारित किया जाता है। इसके बाद है कि केंद्र शासित प्रदेश में उच्च न्यायालय कौन सृजित कर सकता है? पार्लियामेंट, ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद है कि अनुच्छेद भारतीय संविधान में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना और गठन के बारे में है 124, ठीक है, वन टू फोर। क्वेश्चन नंबर उनचास है कि मौलिक अधिकार को लागू करने की शक्ति किसमें? सर्वोच्च न्यायालय में, उच्च न्यायालय में, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही हो जाएगा। इसके बाद है कि पचासवां, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग निम्नलिखित में से किस मंत्रालय के अधीन है? गृह मंत्रालय के अधीन है, ऑप्शन नंबर ए। अगला है निमोनिया किस अंग को प्रभावित करता है? लंग्स जो है शिथिल पड़ जाते हैं, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही है, ठीक है। कौन सा जो है वनस्पति रेशा नहीं, वनस्पति रेशा फ्लाक्स कॉटन जूट है। नायलॉन जो है फर्स्ट सिंथेटिक फाइबर फाइबर था, फर्स्ट मैन मेड फाइबर था। आ, तारों का रंग जो है किस पर निर्भर करता है? उनके तापमान पर, its temperature, option number C. Then इसके बाद ग्लोबल वार्मिंग के लिए जिम्मेदार है green house gases, option number C यहाँ पे सही है। देन इसके बाद है यहाँ पर हम देखेंगे उनसठ नंबर है पादप कोशिका किससे बनी होती है? सेल्यूलोज से, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। आगे हम लोग बढ़ते हैं, इसमें है किस विकल्प में परस्पर पर्यायवाची हैं? तो रीता और रिक्त तो सही है, लेकिन तिक्त का हो जाता है तीता, ठीक है, तो ये यहाँ पे गलत। दानव निशाचर सही है, लेकिन अम्बक का मतलब हो जाता है आंखें, तो ये गलत। मनोरथ प्रहा सही है, लेकिन निलय का मतलब होता है आवास या फिर घर या फिर ग्रह, तो ये भी गलत हो गया। पार्वती रुद्राणी भवानी आपस में पर्यायवाची, ऑप्शन नंबर ए। नूतन का पुरातन सही विलोम युग्म है, ठीक है। ख्याली पुलाव पकाना का मतलब होता है असंभव बातें करना, असंभव कल्पना करना। महर्षि का सही यहाँ पे हो जाएगा महर्षि, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। उसके बाद है कि अर्थ भेद जो है कौन सा, ये बड़ा क्रिएटिव क्वेश्चन मुझे लगा, ये तारीफ की जानी चाहिए इसके लिए। अनिल का मतलब हवा होता है, अनिल का मतलब आग होता है, सही। अंश का मतलब हिस्सा और अंश का मतलब कंधा, अपेक्षा का मतलब आशा और उपेक्षा का मतलब निरादर। अवलंब का मतलब क्या होता है? सहारा होता है, अवलंब मतलब सहारा, ठीक है। और विलोकित मतलब होता है निरीक्षित, तो अविलंब और विलोकित का कोई लेना देना बनी नहीं रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक है। ये सही ढंग से मेल नहीं खाता है। अच्छा, ये आप इंग्लिश वाला पैराग्राफ पढ़ लीजिएगा, इसमें पूछा है कि कैरोलिन का ब्रदर आउटडोर टाइप है कि नहीं है, तो नहीं है पैराग्राफ के हिसाब से, ठीक है। नेवर एन आउटडोर टाइप यहाँ पे लिखा हुआ है, देखेंगे आप यहाँ पे लिखा हुआ है her brother was never an outdoor type. Then इसके बाद है कि स्क्विड किस लिए करेक्ट किए गए थे? बेटिंग के लिए, option number B as a bait. उसके बाद है कि the practice of writing, editing and compiling dictionaries, इसको लेक्सिकोग्राफी बोलते हैं। ये रीजनिंग क्वेश्चन अभी आपको बताए जा रहे हैं, हम जीएस पे कंटिन्यू करेंगे। करंट अफेयर के सवाल आने शुरू हो गए छिहत्तर से। इसमें पूछा है कि 2022 में ताइवान के आसपास अपना सबसे बड़ा सैन्य अभ्यास किसने किया था? चाइना ने किया था, शक्ति प्रदर्शन किया था एक तरीके से। उसके बाद भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो कहाँ बन रही है? कोलकाता में। भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो टनल की बात हो रही है, ठीक है। भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो अगर पूछे तो कोची हो जाता है इसका आंसर, ठीक है।
तो आगे बढ़ते हैं हम लोग। एक्चुअली ये भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो बन रही कोलकाता में, भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो टनल बन रही कोची में। थोड़ा सा अंतर ध्यान रखिएगा आगे के लिए, आगे के शिफ्ट के लिए। पहला कृत्रिम भ्रूण किसने तैयार किया था? इसराइल ने, ऑप्शन नंबर ए। मोदी जी ने इंडिया इंटरनेशनल बुलियन एक्सचेंज का शुभारंभ कहाँ पे किया था? गुजरात में, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही है, गुजरात। और इसके बाद है कि बढ़े चलो अभियान किससे संबंधित है? तो ऑब्वियस सी बात है, ये पूरा का पूरा आज़ादी का अमृत महोत्सव कौन संभाल रहा है? Ministry of culture, option number C यहाँ पे सही हो जाएगा, सी। ये बड़ा इजी था। इसके बाद है कि भारतीय सेना ने अखिल भारतीय उपग्रह संचार अभ्यास किया था, उसका नाम क्या था? उसका नाम था Skylight, option number C Skylight. Akasa Air ने अपनी पहली उड़ान कहाँ भरी थी? अकासा एयर ने पहली उड़ान भरी थी मुंबई से अहमदाबाद के बीच, ऑप्शन नंबर डी। भारत का पहला हर घर सर्टिफाइड यूनियन टेरिटरी कौन सा है? ये आगे पूछ सकते हैं। यहाँ पे पूछा है कि भारत का पहला हर घर सर्टिफाइड स्टेट कौन सा है, तो इसका उत्तर हो जाएगा गोवा, ऑप्शन नंबर सी। भारत का पहला मतलब भारत का पड़ोसी देश कौन सा नहीं, तो यूएई भारत के साथ अच्छे संबंध रखता है लेकिन पड़ोसी देश नहीं है। उसके बाद है कि आईआईटी ने, किस आईआईटी ने भारतीय भाषा प्रौद्योगिकी को आगे बढ़ाने के लिए एआई फॉर भारत नंदन नीलेकणी केंद्र की शुरुआत की है? ये शुरुआत की थी आईआईटी मद्रास में, option number B without any doubt. Chandigarh में नशीली दवाओं की तस्करी और राष्ट्रीय सुरक्षा पर एक सम्मेलन हुआ था। बहुत सारा किलो ड्रग्स जो है डिस्ट्रॉय किया गया था यहाँ पे अमित शाह की अध्यक्षता में, ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद लोकसभा में पद धारण करने की न्यूनतम आयु 25 वर्ष है और अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस मनाते हैं 22 मई को। विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है माजुली द्वीप, ब्रह्मपुत्र पर। हंगरी की मुद्रा है हंगेरियन फोरिंट। उसके बाद स्वतंत्रता के बाद भाषा के आधार पर बने पहले राज्य का नाम आंध्र प्रदेश है, ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद पावर्स ऑफ माइंड पुस्तक लिखी है स्वामी विवेकानंद ने। United Nations Framework Convention on Climate Change इसका फुल फॉर्म है। फ्रेमवर्क और कन्वेंशन ये दोनों बहुत जरूरी टर्म्स थे। इसके बाद है कि नौटंकी जो है किस राज्य का लोक नृत्य है? उत्तर प्रदेश, ऑप्शन नंबर यहाँ पे सही हो जाएगा ए। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक कमेटी का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है? लॉसेन स्विट्जरलैंड में है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही हो जाएगा। अब यहाँ पे गद्यांश है, प्रस्तुत गद्यांश का सर्वाधिक उचित शीर्षक हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, साहित्य समाज। साहित्यकार अपने साहित्यकार समाज के प्रति उद्देश्य को कैसे परिपूर्ण करता है? साहित्यकार समाज के प्रति अपनी कृतियों द्वारा आशा का संचार करता है, उत्साह एवं कर्तव्यवाद का संदेश देता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही है। इसके बाद है कि पुरानी पीढ़ियों की जानकारी कैसे देता है साहित्य में? ऐसे देता है कि राष्ट्र का इतिहास, गरिमा, सभ्यता, संस्कृति, पूर्वजों का विचार, अनुसंधान आदि तत्कालीन साहित्य द्वारा ही जाने जा सकते हैं। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे मोस्ट अप्रोप्रिएट है। साहित्यकार समाज का दर्पण क्यों नहीं होता है, ध्यान रखना है। क्यों होता है पे कर देंगे तो गलत हो जाएगा, क्योंकि साहित्यकार, क्योंकि साहित्य द्वारा समाज की विडंबनाओं और विसंगतियों पर प्रहार करके उनमें सुधार लाने की कोशिश की जाती है। जैसे यहाँ पे दिया हुआ है कि अगर सिर्फ दर्पण होता तो साहित्यकार या कवि समाज की विसंगतियों और विडंबनाओं पर प्रहार नहीं करता। ठीक है, ये ध्यान से पढ़ना था आपको। और सौ नंबर का जो उत्तर है वो ए ही सही है, अगर आपने कोई भी लगाया है तो आपका गलत हो जाएगा।